नमस्कार साथियों, क्लास इलेवेंथ केमिस्ट्री में हमारा चैप्टर सेकंड चल रहा है और चैप्टर सेकंड का आज ये दूसरा लेक्चर है। तो आज हम डिस्कस करते हैं Parmanu sankhya के बारे में, dravyaman sankhya के बारे में, sambharik के बारे में, समस्थानिक के बारे में, समन्यूट्रॉनिक के बारे में। ये टॉपिक आज अपने कंप्लीट होने वाले हैं, तो कॉपी पेन उठाइए और तैयार हो जाइए सीखने के लिए। चलिए हम सबसे पहले बात करें Parmanu sankhya के बारे में। हम सबसे पहले बात करें Parmanu sankhya के बारे में। Parmanu sankhya, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर आपने हर एक एलिमेंट के एटॉमिक नंबर आवर्त सारणी में देखे होंगे। जैसे सोडियम की बात करें तो सोडियम 11 और 23। यहाँ पर ये वाली संख्या जो है, ये वाली संख्या, इसको कहते हैं Parmanu sankhya. क्या कहते हैं इसको? Parmanu sankhya. और ये वाली संख्या जो दी हुई है, इस वाली संख्या को कहते हैं अपन dravyaman sankhya. क्या कहते हैं? dravyaman sankhya. आवर्त सारणी में आपको दिखा हुआ मिलेगा हर एलिमेंट की Parmanu sankhya और dravyaman sankhya. अब ये जो Parmanu sankhya, ये कैसे बताई गई कि इसकी Parmanu sankhya सोडियम की 11 है, कार्बन की 6 है, हाइड्रोजन की 1 है, नाइट्रोजन की 7 है, ठीक है, ऑक्सीजन की 8 है, फ्लोरीन की 9 है, नियान की 10 है, सोडियम की 11 है। तो हर एक एलिमेंट की क्या बताई गई? Parmanu sankhya. और जो आधुनिक आवर्त सारणी देखोगे, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल देखोगे, उसमें सभी तत्वों को Parmanu sankhya के क्रम में जमाया गया है। और सबसे पहला एलिमेंट कौन सा है? हाइड्रोजन। तो Parmanu sankhya किसको Parmanu sankhya क्या कहा गया? तो Parmanu sankhya किसी तत्व का परमाणु क्रमांक उसके नाभिक में उपस्थित क्या है? प्रोटॉनों की संख्या। क्या बताया गया है कि किसी तत्व का परमाणु क्रमांक उसके नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या है। जैसे नाइट्रोजन एलिमेंट है, इस एलिमेंट के नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या 11 मिली अपने को, तो Parmanu sankhya क्या कह दी? 11। कार्बन के नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या कितनी मिलेगी? 6 मिलेगी, तो Parmanu sankhya क्या हो गई? 6। मतलब Parmanu sankhya बराबर क्या हो जाएगी? प्रोटॉनों की संख्या। Parmanu sankhya बराबर क्या हो जाएगी? प्रोटॉनों की संख्या। ओके, मेरी बात समझ में आई? Parmanu sankhya बराबर क्या होगी? प्रोटॉनों की संख्या। तो सन 1913 में मोस्ले ने Parmanu sankhya का ज्ञान कराया और Parmanu sankhya को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? जेड से। अभी किसी भी एलिमेंट का जब आप सिंबल लिखते हो, जैसे कि कोई भी ये एलिमेंट लिख रहा हूं मैं एक्स, एक्स एलिमेंट, इस एक्स एलिमेंट में यहाँ पर जो है क्या लिखेंगे, जेड। जेड क्या है, Parmanu sankhya, और ए जो है वो क्या है, परमाणु द्रव्यमान। परमाणु द्रव्यमान को किससे रिप्रेजेंट करेंगे अपन, ए से, और Parmanu sankhya को किससे रिप्रेजेंट करेंगे अपन, जेड से। तो इसे जेड से प्रदर्शित करते हैं Parmanu sankhya को। किसी तत्व का परमाणु क्रमांक उसके नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या होती है। उदासीन परमाणु में इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है। अब आपको एक चीज़ और बता देते हैं, जो भी उदासीन परमाणु होता है उसमें इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या क्या होती है, समान होती है। अब जैसे सोडियम है, सोडियम में मैं वो कहूँ आपसे कि प्रोटॉन की संख्या है वो कितनी है, ग्यारह है, और इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है वो भी कितनी है, ग्यारह है, बराबर मिलेगी आपको प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या यदि ये उदासीन है। अगर मैं Na की जगह अगर मैं लिख लूँ Na plus, Na plus, तो Na plus में प्रोटॉनों की संख्या तो आपको ग्यारह मिलेगी, लेकिन इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, एक कम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक कम, तो इलेक्ट्रॉन कितने, दस। एक एग्जाम्पल और आपको बताता हूँ, जैसे ये कार्बन छः बारह, ओके, कार्बन छः बारह में आपको प्रोटॉन कितने मिल रहे हैं आपको छः, और इलेक्ट्रॉन कितने मिलेंगे आपको छः, ओके। अब यदि मैं सी प्लस लिखता हूँ तो इसमें प्रोटॉन की संख्या कितनी मिलेगी आपको, वही छः मिलेगी, और इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो गई, एक कम हो गई, इलेक्ट्रॉन की संख्या एक कम हो गई, मतलब पाँच। अगर मैं सी माइनस की बात करूं तो प्रोटॉन की संख्या मिलेगी छः और इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या मिलेगी, सात। मतलब नेगेटिव चार्ज लग गया, क्या लग जाए, नेगेटिव चार्ज अगर आ जाए तो उस कंडीशन में इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। पॉजिटिव चार्ज आ जाए तो इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो गई, कम हो गई। लेकिन चाहे पॉजिटिव नेगेटिव रखो, आपके प्रोटॉनों की संख्या तीनों कंडीशन में सेम रहती है, क्योंकि प्रोटॉन तो कहाँ पर है, नाभिक में उपस्थित है, और नाभिक में नाभिक में से प्रोटॉन निकल नहीं रही है। इलेक्ट्रॉन कहाँ पर रहते हैं, किसी भी परमाणु की कक्षा में उपस्थित रहते हैं, और वहाँ से जब इलेक्ट्रॉन निकल जाए तो पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, और कहीं से इलेक्ट्रॉन आकर जुड़ जाए तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है। मेरी बात आप समझ गए होंगे। तो परमाणु क्रमांक Z बराबर नाभिक पर इकाई धनावेश की संख्या, ठीक है, बराबर नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की कुल संख्या, इकाई धनावेश की संख्या, मतलब प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज रहता है, इसलिए परमाणु क्रमांक बराबर नाभिक पर इकाई धनावेश की संख्या या नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या या नाभिक के बाहरी कक्षाओं में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या, परमाणु क्रमांक Z बराबर हो जाएगा। धनायन में प्रोटॉन की अपेक्षा इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, कम होते हैं। जो भी धनायन, जैसे ये सी प्लस है, प्रोटॉन की अपेक्षा इलेक्ट्रॉन कम होते हैं। जब ऋणायन की बात करोगे तो ऋणायन में प्रोटॉन की अपेक्षा, ऋणायन में प्रोटॉन की अपेक्षा इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, अधिक होते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन क्या है, ज़्यादा है। धनायन में इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर क्या लिखेंगे, Z minus धनावेश की संख्या। मेरी बात ध्यान से सुनना, आपको धनायन में इलेक्ट्रॉन की संख्या निकालना है बेटा, धनायन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, जैसे मेरे को सी प्लस में इलेक्ट्रॉन की संख्या निकालना है तो इसका Z क्या है, सी प्लस में Z मतलब प्रोटॉनों की संख्या, Z क्या है, Z है छः और धनावेश की संख्या कितनी, एक। तो इसमें आपको मिल जाएगी धनायन में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी मिलेगी, छः माइनस एक कितनी मिलेगी, पाँच। और यदि आपको ऋणायन में निकालना है, ऋणायन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, ऋणायन में इलेक्ट्रॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या, ऋणायन में आपको इलेक्ट्रॉन की संख्या निकालना है, जैसे सी माइनस में, सी माइनस में आपको निकालना है तो क्या लिखेंगे, Z plus ऋणावेश की संख्या, Z plus ऋणावेश की संख्या, ऋणावेश की संख्या, आपके पास ऋणावेश की संख्या कितनी है, यहाँ पर Z कितना है, Z तो छः और ऋणावेश कितना है, एक ही लगा हुआ है सी माइनस में एक, तो छः प्लस एक कितना हो जाएगा, सात। तो यहाँ पर सात हो जाएगा, क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन की संख्या। ऋणायन में सी माइनस में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी, सात है, और सी प्लस में इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या है, पाँच है। मतलब कुल मिला के पॉजिटिव चार्ज लग गया तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कम हो गई और नेगेटिव चार्ज लग गए तो इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या हो गई, बढ़ गई। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, मेरे हिसाब से आपको समझ में आया होगा। Parmanu sankhya किसे कहते हैं, तो सन उन्नीस सौ तेरह में मोस्ले ने Parmanu sankhya का ज्ञान कराया, इसे जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। किसी तत्व का परमाणु क्रमांक उसके नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या होती है। क्या होती है, प्रोटॉनों की संख्या। आपको मालूम है कोई भी परमाणु होता है उसके नाभिक में क्या रहते हैं, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। तो जो प्रोटॉनों की संख्या होती है उसी को क्या कहते हैं, Parmanu sankhya. प्रोटॉनों की संख्या को क्या कहते हैं, Parmanu sankhya. और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों की संख्या मिला दो तो उसको क्या कहा जाता है, dravyaman sankhya. इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है यदि उसके ऊपर कोई आवेश नहीं है। लेकिन अगर आवेश लग गया, पॉजिटिव चार्ज लग गया, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या, जितना पॉजिटिव चार्ज लगेगा उतना इलेक्ट्रॉनों की संख्या कम हो जाएगी। यदि नेगेटिव चार्ज लगा तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ओके, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। चलो अब बात करें हम dravyaman sankhya की। तो किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित क्या है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या क्या कहलाती है, dravyaman sankhya, dravyaman sankhya कहलाती है। नोट कर लीजिएगा। परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन का योग, न्यूट्रॉनों की संख्या का योग तत्व का द्रव्यमान अंक या dravyaman sankhya कहलाता है। और dravyaman sankhya को किससे, ए से रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल ए से प्रदर्शित करते हैं। और Parmanu sankhya को किससे रिप्रेजेंट कर रहे थे अपन, जेड से, ए से, ए के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। प्रोटॉन व न्यूट्रॉन को संयुक्त रूप से क्या कहते हैं, न्यूक्लियॉन। प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन को संयुक्त रूप से एक और नाम है, क्या कहते हैं बेटा, न्यूक्लियॉन। क्या कहा जाता है, न्यूक्लियॉन भी कहा जाता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्या को। जैसे कि कोई ये दे रखा है एक्स, एक्स के ऊपर जहाँ जो संख्या लिखी है उसको dravyaman sankhya कहेंगे, यहाँ जो लिखी हुई है उसको कहेंगे Parmanu sankhya कहते हैं। और एक्स क्या है, जो भी परमाणु है उसका क्या हो जाएगा, संकेत हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, संकेत हो जाएगा। बता ही दिया मैंने, सोडियम ग्यारह तेईस, ये लिखा मैंने एन ए इलेवन ट्वेंटी थ्री। इसमें N A N A eleven twenty three यह प्रदर्शित करता है कि सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह है और dravyaman sankhya क्या है, तेईस है। चाहो आप इसको ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये एन ए इस साइड में लिखूं कि तेईस और ग्यारह, या इस साइड में लिखूं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ओके, अब देखिए सोडियम ग्यारह तेईस यह प्रदर्शित करता है कि सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह है, नीचे लिखा हुआ है ग्यारह है, ऊपर लिखा हुआ है द्रव्यमान, और dravyaman sankhya क्या है सोडियम की, तेईस है, ट्वेंटी थ्री है। ओके, सोडियम ग्यारह तेईस में प्रोटॉनों की संख्या कितनी है, पर प्रोटॉनों की संख्या बराबर परमाणु क्रमांक बराबर ग्यारह, मतलब कुल मिला के प्रोटॉनों की संख्या को क्या कहते हैं, परमाणु क्रमांक कहते हैं, जो अपनों ने अभी बात कर ली। सोडियम ग्यारह तेईस में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, क्योंकि इसके ऊपर कोई आवेश नहीं है, सोडियम अकेला है, ओके, उस कंडीशन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसके बराबर होगी, परमाणु संख्या के बराबर या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर, तो कितनी हो गई, ग्यारह। अब सोडियम ग्यारह तेईस में आपको न्यूट्रॉनों की संख्या निकालना है। क्या निकालना है, न्यूट्रॉनों की संख्या। अब आपको न्यूट्रॉनों की संख्या अगर आपको निकालना है तो क्या ले देखोगे आप, dravyaman sankhya, dravyaman sankhya, dravyaman sankhya माइनस क्या लिखोगे आप, परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक। किसी के भी न्यूट्रॉनों की संख्या निकालने हैं तो dravyaman sankhya माइनस परमाणु क्रमांक या प्रोटॉन की संख्या। तो न्यूट्रॉनों की संख्या निकालना है तो आपके पास सोडियम के पास कितने हैं, तेईस, प्रोटॉनों की संख्या कितनी है या परमाणु संख्या कितनी है, ग्यारह, तो तेईस माइनस ग्यारह बराबर क्या हो जाएगा, बारह। आपके पास न्यूट्रॉनों की संख्या बेटा कितनी निकल के आई, बारह। तेईस माइनस ग्यारह कितनी हो गई, बारह हो गई। क्लियर, मेरी बात आपको यहाँ तक समझ में आई होगी। स्क्रीनशॉट लीजिए, आप आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ये जो है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों के योग को उस तत्व का, उस तत्व की dravyaman sankhya कहते हैं। क्या कहते हैं, dravyaman sankhya. प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों के योग को संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है, न्यूक्लियॉन भी कहा जाता है। सिंपल बात करिए अपनों ने, कोई भी एलिमेंट है जिसका संकेत इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे एक्स की जगह यहाँ सोडियम लिखा हुआ है, ए की जगह सोडियम की dravyaman sankhya लिखी हुई है, ये जेड की जगह क्या है, ग्यारह लिखा हुआ है, ग्यारह क्या है, परमाणु संख्या लिखी हुई है। परमाणु संख्या को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, dravyaman sankhya को ए से रिप्रेजेंट करते हैं। चलिए अब हम आ, आगे बात करें, हमने परमाणु संख्या देख लिया, dravyaman sankhya की बात कर ली। अब हम बात करते हैं समस्थानिक।
एंड sambharik, samasthanik एंड sambharik. अब हर एक एलिमेंट्स की आपको पीरियोडिक टेबल में मिलेंगे dravyaman sankhya और Parmanu sankhya लिखी हुई दिखेगी। जैसे कि मैं बात करूं हाइड्रोजन के लिए बात करें तो हाइड्रोजन की वन एच वन ये लिखी हुई मिलेगी, ठीक है, वन एच वन। लेकिन हाइड्रोजन यदि को अगर एक से अधिक रूपों में पाया जा रहा है, one H one, one H two और वन एच थ्री, तो हमें ये तो मालूम है कि जो नीचे लिखी हुई है ये वाली संख्या क्या कहलाती है, ये वाली संख्या, ये वाली संख्या कहलाती है बेटा Parmanu sankhya, Parmanu sankhya. और ये वाली जो संख्या है इसको क्या कहते हैं अपन, dravyaman sankhya. क्या कहते हैं इसको, dravyaman sankhya, dravyaman sankhya. ओके, यदि Parmanu sankhya समान है और dravyaman sankhya भिन्न भिन्न है तो ये क्या कहलाते हैं, समस्थानिक हैं। मतलब हाइड्रोजन के आपके पास तीन समस्थानिक हैं। कितने समस्थानिक है बेटा, तीन समस्थानिक है। तो वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान, परमाणु क्रमांक समान या Parmanu sankhya समान, किंतु dravyaman sankhya भिन्न हो, किंतु dravyaman sankhya भिन्न हो, तो एक दूसरे के क्या कहलाते हैं, समस्थानिक। ओके, अब क्या बात करी, समस्थानिक परमाणु में इलेक्ट्रॉनों व प्रोटॉनों की संख्याएं समान होती है। मतलब इसके अंदर प्रोटॉन की संख्या कितनी है, एक है, इलेक्ट्रॉन की संख्या भी कितनी है, एक है। इसके अंदर भी प्रोटॉन की संख्या एक है, इलेक्ट्रॉन की संख्या एक है। इसके अंदर भी प्रोटॉन की संख्या एक है और इलेक्ट्रॉन की संख्या एक है। डिफरेंस किस में आएगा, न्यूट्रॉन की संख्या में। इसमें से ये घटाएंगे तो जीरो आएगा, इसमें से ये घटाएंगे तो एक आएगा, इसमें से ये घटाएंगे, तीन में से एक घटाएंगे तो दो आएगा। मतलब आपके पास इस वाले हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या जीरो है, इस वाले हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या एक है, इस वाले हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन की संख्या दो है। मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है, सिर्फ न्यूट्रॉनों की संख्या, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है, सिर्फ न्यूट्रॉनों की संख्या डिफरेंस होती है। किसमें, समस्थानिकों में। समस्थानिकों में न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग होती है। उदाहरण, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक दे रखे हैं, है ना। क्या बात करी, समस्थानिक परमाणुओं में इलेक्ट्रॉनों और प्रोटॉनों की संख्या समान तथा न्यूट्रॉनों की संख्याएं क्या होती हैं, भिन्न होती है। ये न्यूट्रॉनों की संख्या क्या है, तीनों में अलग अलग है। उदाहरण, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक one H one, one H two, one H three, इनमें से प्रत्येक में एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की संख्या क्या है, जीरो एक दो, जीरो एक दो है। क्लोरीन के समस्थानिक एक तो ये दे रखा है क्लोरीन सत्रह पैंतीस और क्लोरीन सत्रह सैंतीस। ओके, अब इसमें बात करें अपन प्रोटॉन की संख्या सत्रह, यहाँ पर भी कितनी होगी प्रोटॉन की संख्या सत्रह। इलेक्ट्रॉन की संख्या इसमें कितनी है बेटा, इलेक्ट्रॉन की इसमें भी सत्रह है और इसमें भी कितनी है सत्रह। न्यूट्रॉन की संख्या इसमें कितनी है, पैंतीस में से सत्रह जाएंगे अठारह बचेंगे और यहाँ पर सैंतीस में से सत्रह जाएंगे तो यहाँ पर न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी, बीस। मतलब दोनों में क्लोरीन सत्रह पैंतीस और क्लोरीन सत्रह सैंतीस दोनों में प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की संख्या समान है, न्यूट्रॉन की संख्या दोनों में क्या है, डिफरेंट है। ठीक है, क्लोरीन के ये दो समस्थानिक हैं। क्यों समस्थानिक कहेंगे? क्योंकि इन दोनों के परमाणु क्रमांक समान है। जब भी आपको परमाणु क्रमांक समान दिख जाए, क्या है, समस्थानिक है। क्या है वो, समस्थानिक है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं। देखो, समस्थानिकों के परमाणु क्रमांक समान होने के कारण उनके रासायनिक गुणों में समानता होती है। ये भी लिखना, समस्थानिकों के परमाणु क्रमांक समान होने के कारण रासायनिक गुणों में समानता होती है, अतः इन्हें आवर्त में एक ही स्थान पर रखा गया है। जैसे हाइड्रोजन को आवर्त सारणी में एक ही जगह पर रखा गया, क्लोरीन के दो समस्थानिक देखें उनको आवर्त में एक ही जगह रखा गया। लेकिन जब अपन sambharik की बात करेंगे तो वो अलग अलग जगह रखे गए हैं sambharik, है ना, आवर्त में अलग अलग जगह। अब sambharik की बात करें अपन, जैसे ये लिख रहा हूँ बेटा आर्गन अट्ठारह चालीस और एक लिख रहा हूँ कैल्शियम, कैल्शियम बीस चालीस। अब यहाँ पर समस्थानिकों में तो ये वाली संख्या सेम थी, इनमें ये वाली संख्या सेम है। कौन सी संख्या सेम है? ये वाली संख्या सेम है, और ये वाली क्या है, डिफरेंट है। ये वाली संख्या क्या कहलाती है, इसको कहते हैं बेटा Parmanu sankhya, और ये वाली जो कहलाती है इसको कहते हैं dravyaman sankhya, dravyaman sankhya, इसको कहते हैं dravyaman sankhya. आर्गन अठारह चालीस, कैल्शियम बीस चालीस, ये वाली dravyaman sankhya है, ये वाली Parmanu sankhya है। ऐसे ही ये कार्बन छः चौदह और नाइट्रोजन सात चौदह, ये वाली संख्या समान है, इसको dravyaman sankhya कहेंगे, और ये वाली डिफरेंट है, Parmanu sankhya कहेंगे। तो यदि dravyaman sankhya समान है लेकिन Parmanu sankhya डिफरेंट है तो क्या कहेंगे, उनको समभारिक कहेंगे। क्या कहते हैं, समान भार है तो समभारिक, समान भार है क्या कहेंगे, समभारिक। बेटा वे परमाणु जिनकी द्रव्यमान संख्याएं, वे परमाणु जिनकी द्रव्यमान संख्याएं समान तथा परमाणु क्रमांक भिन्न होते हैं, dravyaman sankhya समान किंतु Parmanu sankhya भिन्न होते हैं, एक दूसरे के sambharik कहलाते हैं। परमाणु क्रमांक भिन्न होने के कारण आवर्त सारणी में संभारिकों का स्थान क्या होता है, अलग अलग होता है। मतलब कार्बन अलग जगह रखा हुआ है आवर्त सारणी में, नाइट्रोजन अलग जगह रखा हुआ है, आर्गन अलग जगह रखा हुआ है, कैल्शियम अलग जगह रखा हुआ है, तो अलग अलग स्थान दे दिया, कोई दिक्कत नहीं। तथा इनके रासायनिक गुण भी क्या होते हैं, भिन्न है। समस्थानिकों में तो समान होते हैं लेकिन इनके रासायनिक गुण समभारिकों के क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। एग्जाम्पल अपन ने बात कर ली, आर्गन अठारह चालीस में कैल्शियम बीस चालीस क्या है, sambharik है। कार्बन छः चौदह और नाइट्रोजन सात चौदह ये भी क्या है, समभारिक है। अब इसमें इलेक्ट्रॉनों प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों तीनों की संख्या डिफरेंट आ रही है इनमें। इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या छः है, प्रोटॉन की संख्या छः है, न्यूट्रॉन की संख्या क्या है, आठ है, कार्बन छः चौदह में, लेकिन ये sambharik है। नाइट्रोजन सात चौदह में इलेक्ट्रॉन की संख्या सात है, प्रोटॉन की संख्या सात है और न्यूट्रॉन की संख्या क्या है, सात है। मतलब इनके इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तीनों की संख्या क्या होती है, डिफरेंट होती है समभारिकों में। और समस्थानिकों में सिर्फ न्यूट्रॉनों की संख्या डिफरेंट होती है, बाकी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की संख्या समान होती है समस्थानिकों में। मेरी बात समझे होंगे आप, क्लियर है? आगे बढ़े, आप कहो तो आगे बढ़े। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तीनों की संख्या डिफरेंट होती है। अब आप हम बात करें समन्यूट्रॉनिक की। किसकी बात करेंगे? समन्यूट्रॉनिक की। समन्यूट्रॉनिक नाम से पता चल रहा है बेटा, समन्यूट्रॉनिक जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान हो उन्हें क्या कहते हैं, समन्यूट्रॉनिक। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आपके सामने एग्जाम्पल उठाया मैंने, कार्बन छः चौदह, नाइट्रोजन सात पंद्रह, ऑक्सीजन आठ सोलह। चलिए इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, छः, प्रोटॉन की संख्या कितनी है, छः, इलेक्ट्रॉन की संख्या सात, प्रोटॉन की संख्या भी सात, इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, आठ, प्रोटॉन की संख्या भी कितनी है, आठ। न्यूट्रॉन की संख्या निकालें, चौदह में से छः गए तो कितने हो जाएंगे, आठ, पंद्रह में से सात गए तो कितने हो जाएंगे, आठ, और सोलह में से आठ गए तो कितने हो जाएंगे, आठ। मतलब भैया आप देख रहे हो तीनों में बेटा न्यूट्रॉनों की संख्या समान है, न्यूट्रॉनों की संख्या समान है, तो इनको क्या कहेंगे, समन्यूट्रॉनिक कहेंगे। तो भिन्न तत्वों के वे परमाणु जिनमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। कार्बन छः चौदह, नाइट्रोजन सात पंद्रह, ऑक्सीजन आठ सोलह समन्यूट्रॉनिक परमाणु हैं। इनमें प्रत्येक में आठ न्यूट्रॉन हैं, प्रत्येक में आठ न्यूट्रॉन हैं, तीनों में ही आठ न्यूट्रॉन्स हमें दिख रहे हैं, दर्शन हो रहे हैं। ओके, तो चलिए आज के इस लेक्चर में हमने samasthanik, sambharik, समन्यूट्रॉनिक, dravyaman sankhya और Parmanu sankhya के बारे में डिस्कशन किया। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें अपन सभी परमाणु मॉडल के बारे में डिस्कस करेंगे। याद हो जाएंगे आपको एक तरह से। थॉमसन का परमाणु मॉडल पढ़ेंगे, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल पढ़ेंगे, बोहर का परमाणु मॉडल पढ़ेंगे अगले लेक्चर में। ओके साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।